आज का जो वर्ड है, पहला वर्ड है Cool, फिर दूसरा वर्ड Cold. आपको पता है Cool और Cold दोनों का एक ही मीनिंग होता है। अगर आप इसका हिंदी देखेंगे तो Cool का भी मतलब ठंडा और Cold का भी मतलब ठंडा। अभी दोनों में फर्क क्या है, अब इसको आप समझने की कोशिश कीजिए। Cool का मतलब कि जो ठंडा आपको मजा दे वो Cool है, और Cold का मतलब जो ठंडा आपको सजा दे वो Cold हुआ। जैसे आप एग्जाम्पल ले सकते हैं, जैसे गर्मी के दिन में आपका ठंडा जो है मज़ा देता है, तो आप कहेंगे कि the air, the air is cool in summer. इसका अर्थ हुआ कि गर्मी के मौसम में जो हवा होती है वो ठंडी होती है, तो गर्मी के मौसम का जो हवा है वो हमें मज़ा देता है, तो उसके लिए हम Cool का यूज़ करेंगे। लेकिन देखिए, अगर आज हम लोग विंटर सीजन में हैं, अभी हम लोग ठंडा के मौसम में हैं, और इसमें जो हवा बहेगी वो हमें तकलीफ देगी, वो हमें अच्छा नहीं लगेगा, तो वो हवा जो होगा वो Cold होगा। तो उस पर आप कह सकते हैं कि the air is cold in winter, यानी विंटर में, यानी ठंडा के मौसम में जो हवा होती है वो ठंडा होती है। तो Cool और Cold में यही अंतर है कि Cool जो है मतलब मज़ा देने वाले ठंडा के लिए यूज़ होता है, और Cold जो है वो सजा देने वाले ठंडा के रूप में यूज़ किया जाता है। जैसे आप देखेंगे एक पाउडर आता है डर्मी Cool, तो उस पर डर्मी Cool लिखा होता है, डर्मी Cold नहीं, क्योंकि डर्मी Cool का मतलब कि जब आप उस पाउडर का इस्तेमाल करेंगे तो आपको वो मज़ा देगा, आपको अच्छा लगेगा। तो मुझे लगता है कि इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।